Today's lecture today we gonna talk about adjective क्या लेक्चर है आज का? एडजेक्टिव आज का लेक्चर है okay adjective parts of speech का तीसरा फैमिली मेंबर है, तीसरा फैमिली मेंबर पहला फैमिली मेंबर था नाउन किसी भी जगह, चीज़, शख्स, जानवर के नाम को कहते हैं नाउन ये पहला फैमिली मेंबर हमने पढ़ा था और छोटी सी डेफिनेशन उम्मीद है कि अब आप नाउन को पहचान सकते हैं। हमने नाउन की टाइप्स भी पढ़ी थी। Common proper singular plural countable uncountable masculine feminine इस तरह हमने नाउन की टाइप्स भी पढ़ी थी। Compound collective abstract noun concrete noun ये सारी। मगर सिंपल बात क्या है? कोई भी अल्फाज किसी चीज़ का नाम होगा, आप समझ जाएँगे कि ये क्या है? नाउन फिर नाउन के भाई के बारे में पढ़ा था डिटेल में परसों हमने, वो क्या था? प्रोनाउन। नाम में ही क्या आ रहा था? प्रोनाउन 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 यानी नाउन की जगह जो इस्तेमाल हो, वो प्रोनाउन है। इंग्लिश का मुश्किल तरीन लेक्चर प्रोनाउन। फिर प्रोनाउन की टाइप्स भी पढ़ी थी कि भाई एक होता है सब्जेक्टिव प्रोनाउन आई फिर एक होता है पोजेसिव एडजेक्टिव माई फिर एक होता है पोजेसिव प्रोनाउन माइन फिर एक होता है ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन मी फिर एक होता है रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन माई सेल्फ फिर this that these those their ये सारी चीज़ें हम लोगों ने प्रोनाउन में पढ़ी थी। और भी बहुत सारे प्रोनाउन है। रिलेटिव प्रोनाउन जुमले के बीच में आते हैं। Relative pronoun where when who relative pronoun आप बोलेंगे, सर वेयर का मतलब तो कहाँ होता है? मैं कहता हूँ, बिल्कुल होता है। और वेयर का मतलब जहाँ भी होता है। मैं कहता हूँ the place where I live जगह जहाँ मैं रहता हूँ। The person who is standing outside शख्स जो बाहर खड़ा है। आप बोलेंगे, सर हु का मतलब तो कौन होता है कि हु आर यू मैं कहता हूँ, बिल्कुल, एक मतलब है कौन और एक मतलब है जो। हु आर यू तुम कौन हो? हु जो the person who is standing outside is a lawyer person जो बाहर खड़ा है वो वकील है। इस तरह। तो ये था नाउन और प्रोनाउन आज तीसरा लेक्चर है, उसका नाम क्या है? एडजेक्टिव नाउन प्रोनाउन का नौकर, चमचा। नाउन प्रोनाउन का नौकर, चमचा। एडजेक्टिव एडजेक्टिव का ताल्लुक किससे? नाउन और प्रोनाउन से। ऐसे करके जहन में बिठाएँगे ना तो आपको बहुत इजीली समझ आ जाएगा। ऐसे करके अगर जहन में बिठाएँगे तो इजीली आप सारी बात समझ जाएँगे। जैसे नाउन प्रोनाउन एडजेक्टिव नाउन किसी भी जगह, चीज़, शख्स, जानवर का नाम। प्रोनाउन नाउन की जगह इस्तेमाल हो और नाउन प्रोनाउन का चमचा। यानी क्या लिखी है मैंने डेफिनेशन यानी एडजेक्टिव क्या है? अ वर्ड एक अल्फाज। अ वर्ड दैट शोज़ जो शो करे। ऐसा अल्फाज जो शो करे। क्या शो करे? Quality of noun quality of noun and pronoun is called adjective छोटी सी डेफिनेशन जहन में कोई पूछे भाई एडजेक्टिव क्या है? भाई नाउन प्रोनाउन की खासियत। क्या कह रही है definition a word that shows quality of noun and pronoun क्या होता है भाई एडजेक्टिव ऐसा अल्फाज जो नाउन या प्रोनाउन की खासियत बताता है। नाउन प्रोनाउन के बारे में बताता है। अच्छी बात, बुरी बात, कोई भी बात नाउन प्रोनाउन के बारे में। जैसे भाई जैसे भाई, असर एक प्रोनाउन है यहाँ पे। ओ सॉरी नाउन है। आप नाउन है भाई। असर एक नाउन है। असर इज़ हैंडसम, ये हैंडसम कौन है? असर। हैंडसम जो है वो किसको एक्सप्लेन कर रहा है? असर को। किसको एक्सप्लेन कर रहा है? असर को। असर एक नाउन है, तो ये हैंडसम क्या हुआ? एडजेक्टिव हुआ। क्या हुआ? एडजेक्टिव हुआ। ही इज काइंड, वो रहम दिल है, वो रहम दिल है, अच्छा अजीम इंसान है, काइंड। तो ये काइंड कौन है? ही। काइंड कौन है? ही। तो काइंड क्या हुआ? एडजेक्टिव। तो बात समझ आई, ऐसा अल्फाज जो नाउन और प्रोनाउन की खासियत बताए, नाउन प्रोनाउन के बारे में बताए, वो क्या है? एडजेक्टिव है। मैं कहता हूं, मैं for example Burj Khalifa is tall. मैं कहता हूं बुर्ज खलीफा लंबी बिल्डिंग है। हम लोग बिल्डिंग के लिए उर्दू में बड़ी इस्तेमाल करते हैं ना, Burj Khalifa is Burj Khalifa is big, तो इंग्लिश में भी ऐसे ही बोलते हैं। उर्दू में कहते हैं ना बुर्ज खलीफा बड़ी बिल्डिंग है, तो इंग्लिश में भी क्या वर्ड यूज करते हैं? Burj Khalifa is big building ना। बिल्डिंग के लिए इंग्लिश में हमेशा क्या इस्तेमाल होता है? टॉल। तो देखें बुर्ज खलीफा क्या है? एक नाउन है, और उसकी खासियत क्या है? टॉल। तो टॉल क्या हुआ? सिंपली एडजेक्टिव। और बुर्ज खलीफा कौन सा नाउन है? वही कंपाउंड, दो अल्फाज चीज एक ही है। ओके, तो बात समझ आई यहां पे, थोड़ी सी बात समझ आई। वो क्या समझ आई कि फायजा क्या है? एडजेक्टिव, नाउन और प्रोनाउन की खासियत। नाउन और प्रोनाउन की खासियत। मैं कहता हूं Faiza is quiet, Faiza is quiet. Faiza क्या है? खामोश है। तो फायजा की क्वालिटी क्या है? क्वाइट। तो ये क्वाइट क्या हुआ? एडजेक्टिव हुआ। क्या हुआ क्वाइट? एडजेक्टिव। सिंपल। लोग इतना रॉकेट साइंस लेते हैं एडजेक्टिव को, पता नहीं क्या चीज है। हालांकि आप ऐसे याद रखें भाई, नाउन और प्रोनाउन की चमचागिरी, बस नाउन प्रोनाउन के बारे में बताता रहता है। ऐसा अल्फाज नाउन प्रोनाउन के बारे में बताए वो क्या है? एडजेक्टिव है। जैसे मैंने कहा फायजा इज क्वाइट, फायजा क्या है? क्वाइट है। मगर कौन सा वाला क्वाइट है फायजा? ये वाला क्वाइट है, ये वाला क्वाइट। इसका मतलब क्या होता है? खामोश। क्या होता है? खामोश। एक और क्वाइट होता है मुकम्मल, बिल्कुल, कहते हैं ना इट इज क्वाइट इजी, ये बिल्कुल इजी है। इट इज क्वाइट डिफिकल्ट, ये बिल्कुल डिफिकल्ट है। ये वाले क्वाइट का मतलब बिल्कुल मुकम्मल, और ये वाले क्वाइट का मतलब खामोश। मगर आप जहां भी देखेंगे लोग खामोशी के लिए भी क्या लिखते हैं? ये वाला क्वाइट। हालांकि इसका मतलब हरगिज खामोशी नहीं है। एक और होता है क्विट, इसका क्या मतलब होता है? यस दानियल, क्या है क्विट का मतलब? निकल जाना, छोड़ देना कोई जगह, क्विट। तीनों एक जैसे अल्फाज हैं हसीब, तीनों एक जैसे अल्फाज हैं, क्विट, क्वाइट, क्वाइट। मगर मैंने देखा है इवन टीचर्स, इवन सब लोग ये वाली गलती करते हैं कि खामोशी के लिए ये वाला क्वाइट लिख देते हैं। जैसे आप बोले थ्रो, फेंकना, थ्रो क्या है? ये वाला वर्ड है थ्रो, फेंकना। लोग क्या गलती करते हैं थ्रो के अंदर, कुछ भी कर लो, लोगों के जहन में ये वाला बैठा हुआ है प्रेपोजिशन थ्रू, जरिए, लोग ये वाला थ्रू लिखते हैं। हालांकि जो आप बोल स्पेलिंग, मैं डिक्टेशन भी करवाऊंगा ना, बोलूंगा आई थ्रो बॉल, वो लिखेंगे ये वाला आई थ्रो बॉल, हालांकि थ्रो फेंकना और थ्रो जरिए। एनीवे, तो ये वाला क्वाइट था खामोश, एडजेक्टिव। चले वापस आते हैं लेक्चर की तरफ। बड़ा ही सिंपल लेक्चर है। एडजेक्टिव क्या होता है भाई? एडजेक्टिव नाउन प्रोनाउन की खासियत, नाउन प्रोनाउन की खासियत। मैं दानियाल की बात करता हूं, मैं कहता हूं ही इज शार्प, ये तेज है, ही इज शार्प। तो शार्प क्या है भाई? ही की क्वालिटी है, प्रोनाउन की क्वालिटी है। तो शार्प क्या हुआ? एडजेक्टिव। क्या हो गया शार्प? एडजेक्टिव। तो ये बात समझ आई, मैंने एग्जाम्पल लिखी है बिग, टॉल, स्मॉल, ब्यूटीफुल, ऐसे अल्फाज जो नाउन या प्रोनाउन के बारे में बता रहे हो, आप आंख बंद करके क्लिक करेंगे और बोलेंगे ये क्या है? एडजेक्टिव है। ओके, अच्छा, अब एडजेक्टिव तीन तरीकों के होते हैं। कितने तरीके के होते हैं? तीन, जिनको कहा जाता है डिग्रीज ऑफ, क्या कहा जाता है जिन्हें? डिग्रीज ऑफ एडजेक्टिव। डिग्री का मतलब है दर्जा। किसी की भी तारीफ करते हैं ना आप, कभी भी उर्दू में भी किसी की तारीफ करते हैं तो तारीफ करने के तीन दर्जे होते हैं, तीन तरीकों से तारीफ की जाती है किसी की भी। मैं कहता हूं असर आप शार्प हो, एक तरीका। दूसरा तरीका जिसमें कंपेयर करते हैं, मैं कहता हूं असर आप दानियाल से ज्यादा शार्प हो। तीसरा तरीका सबसे बेस्ट की बात करते हैं, असर आप सबसे ज्यादा शार्प हो। हमेशा उर्दू में, इंग्लिश में, अरबिक में तारीफ तीन ही तरीकों से की जाती है, तीन डिग्रीज। डिग्री का मतलब है दर्जा, तीन दर्जे होते हैं तारीफ के। फायजा आप इंटेलिजेंट हो, फायजा आप हसीब से ज्यादा इंटेलिजेंट हो, दूसरा। तीसरा फायजा आप सबसे ज्यादा इंटेलिजेंट हो, तीसरा फायजा आप सबसे ज्यादा इंटेलिजेंट। तीन तरीके होते हैं। तो इंग्लिश में भी क्योंकि एडजेक्टिव तारीफ कर रहा है, खासियत बता रहा है, अच्छी या बुरी एडजेक्टिव, तो एडजेक्टिव भी तीन तरीके के होते हैं, तीन दर्जे होते हैं इनके। पहला होता है, पहला होता है नॉर्मल डिग्री, दूसरा होता है कंपैरेटिव डिग्री, और तीसरा होता है, यस, तीसरा होता है सुपरलेटिव डिग्री। बिल्कुल ऐसा ही है, सुपरलेटिव डिग्री।
सुपरलेटिव डिग्री। जैसे मैं कहता हूं कि अली, या मैं कहता हूं दानियाल शार्प है, तो मैं क्या बोलूंगा? दानियाल इज शार्प। सिंपल बात हो रही है। क्या कह रहा हूं मैं? दानियाल इज शार्प। तो ये शार्प कौन सी डिग्री है? नॉर्मल। दानियाल इज शार्प। अगर दानियाल को कंपेयर करूंगा, देखें ना, कंपैरेटिव, कंपेयर से निकला है वर्ड कंपैरेटिव। अगर दानियाल को कंपेयर करूंगा तो मुझे कौन सी डिग्री लगानी होगी? कंपैरेटिव। तो शार्प की डिग्री क्या होगी? Comparative. Daniyal is sharper,
Than me.
sharper than Asar. मी क्यों भाई, मेरे से ज्यादा शार्प नहीं, आपसे ज्यादा, आपसे ज्यादा। Daniyal is sharper than me नहीं, Daniyal is sharper than Asar. Daniyal Asar से ज्यादा शार्प है। तो ये वाला जो शार्पर है ये कौन सी डिग्री है? कंपैरेटिव, शार्पर। और सबसे ज्यादा बेस्ट की बात होगी कि भाई सुपरलेटिव, देखे ना सुपरलेटिव का मतलब ही क्या है? सबसे अच्छा। तो बेस्ट की बात होगी, ये क्या हो जाएगा? दानियाल इज द, हाँ, और इसके साथ जो है ना द सुपरलेटिव डिग्री है ना, इसलिए इसके साथ दा भी लगा देते हैं।
Sharpest person.
दानियाल इज द शार्पेस्ट। तो sharp, sharper, sharpest, sharp, sharper, sharpest, normal, comparative, superlative, तीनों डिग्री, तीनों डिग्रीज हो गई।
Sharper.
मैं कहता हूं ये रूम बड़ा है, फायदा कैसे बोलूंगा? ये रूम बड़ा है, This room is big.
Uh, this room is big.
ये रूम नंबर टू से बड़ा है
This room is biggest.
ना,
Bigger.
This room is bigger than uh, two.
room number टू, ये रूम सबसे ज्यादा बड़ा है।
This room is biggest.
या this room is the biggest, this room is the biggest. Okay, Asar कहते हैं सर मैं खुश हूं, आई एम, मैं हैप्पी हूं, I am happy.
I am happy.
फिर कहते हैं सर मैं दानियाल से ज्यादा हैप्पी हूं,
Sir, I am I am happy uh, than Daniel.
happier than, I am happier than Daniyal, मैं सबसे ज्यादा खुश हूं, I am the happiest person, I am the happiest person.
I am happiest person.
So happy, happier, happiest, like this. Sharp, sharper, sharpest, tall, taller, tallest, big, bigger, biggest, small, smaller, smallest. ये रूम स्मॉल है,
This room is small.
This room is small, ये रूम नंबर टू से ज्यादा स्मॉल है, is room number two.
This room is smaller than room number.
ये रूम सबसे ज्यादा स्मॉल है,
This room is smallest.
This room is smallest. मैं इंग्लिश में वीक हूं,
I am weak in English.
I am weak in English. मैं इंग्लिश में, मैं इंग्लिश, मैं अली से ज्यादा वीक हूं,
I am I am weak in English weaker than Ali in English.
weaker than Ali in English. मैं सबसे ज्यादा वीक हूं,
I am Weaker person.
ना I am the weakest. Weak, weaker, weakest. ये सारा एडजेक्टिव है। यहाँ तक समझ आई बात? क्या है भाई एडजेक्टिव? ऐसे अल्फाज जो नाउन प्रोनाउन की तारीफ करते हैं। सही है भाई, बात समझ आई, सही है। और तारीफ करने के या खासियत बताने के तीन तरीके हैं, नॉर्मल, कंपैरेटिव, सुपरलेटिव। और जब भी हमें नॉर्मल से कंपैरेटिव सुपरलेटिव बनाना होगा हम आसानी से बना सकते हैं। Sharp, sharper, sharpest, tall, taller, tallest, weak, weaker, weakest, small, smaller, smallest.
Sir beautiful का कैसे बनाएँगे?
Sir कोई
वही उसी तरफ आ रहे हैं। शॉर्ट, शॉर्टर, शॉर्टेस्ट।
सर कोई ऐसा वर्ड जिस तरह जिस तरह शार्प है, शार्पर नहीं बन रहा और शार्पेस्ट नहीं बन
हाँ, तो वही दोनों, दोनों असर और फायदा दोनों का एक ही सवाल। तो सर जैसे ब्यूटीफुल है कि मैं कहता हूं कि अनुष्का शर्मा इज ब्यूटीफुल, तो क्या होगा sir? Anushka Sharma is beautifuler than Aishwarya या Anushka Sharma is the beautifulest? नहीं। तो जब हमें जब वर्ड बड़ा है ब्यूटीफुल जैसे, तो हमें क्या करना होगा? तो फिर हो जाएगा ये हमारा हो जाएगा दानियल, क्या हो जाएगा? ब्यूटीफुल ना ना no very beautiful, beautiful more
Very most बहुत beautiful. More more most beautiful. Yeah.
beautiful most most beautiful, ये हो जाएगा।
Most beautiful.
जैसे मैं कहता हूं कि अनुष्का शर्मा ब्यूटीफुल है, तो मैं बोलूंगा Anushka Sharma, Anushka Sharma is
beautiful.
beautiful. मैं कहता हूं अनुष्का शर्मा प्रीति से ज्यादा ब्यूटीफुल है, Anushka Sharma is more beautiful
Then pretty.
than Preeti. सही है, अनुष्का शर्मा सबसे ज्यादा ब्यूटीफुल है, Anushka Sharma
Is most beautiful.
is the most beautiful. अच्छा, मैं देन हर जगह ये वाला इस्तेमाल कर रहा हूं, ये वाला देन इस्तेमाल कर रहा हूं मैं, ये T H A N. Compare करने के लिए हमेशा क्या आता है? टी एच ए एन, और टी एच ई एन वाला डिफरेंट है, उसका मतलब है फिर then T H E N के आई टेक क्लास, मैं क्लास देता हूं, देन आई गो होम, फिर मैं घर जाता हूं। कंपेयर करने के लिए कौन सा वाला देन है? टी एच ए एन वाला। मैं कहता हूं he is more beautiful than, he is smarter than, T H A N वाला, ना कि टी एच ई एन वाला। अच्छा, आप कहते हैं सर हमें पता कैसे चलेगा कि ई आर लगाना है या मोर और मोस्ट लगाना है? हमें पता कैसे लग-, कैसे चलेगा कि शार्प, शार्पर, शार्पेस्ट है या handsome, more handsome, most handsome? ये कैसे पता चलेगा कि कहां मोर और कौन से एडजेक्टिव में मोर और मोस्ट लगना है और कौन से एडजेक्टिव में ई आर और ई एस टी लगना है? ये कैसे पता चलेगा? सवाल ये है कि भाई हम अपनी तरफ से तो नहीं कर सकते ना कि हाँ इसमें ई आर और ई एस टी लगेगा, इसमें मोर और मोस्ट लगेगा, अपनी तरफ से तो ये नहीं कर सकते ना हम लोग। हमें कैसे पता चलेगा? तो ऐसे पता चलेगा अगर एडजेक्टिव का एक ही सेलेबल है, क्या है? एक ही सेलेबल है तो ई आर और ई एस टी लगेगा। अगर एक से ज्यादा सेलेबल है तो मोर और मोस्ट लगेगा। अब सवाल एक और पैदा होता है, सर ये सेलेबल क्या है?
सर ये सेलेबल क्या है? एक होता है वर्ड, अल्फाज, अल्फाज, एक होता है सेलेबल, उसके टुकड़े। जैसे ब्यूटीफुल एक अल्फाज है, सेलेबल कितने हैं?
ब्यूटीफुल
कितने सेलेबल है? तीन सेलेबल हैं। ब्यूटीफुल तीन है ना टुकड़े, तो ये टुकड़े जो हैं इनको क्या कहा जाता है? सेलेबल कहा जाता है। क्या कहा जाता है सर? सेलेबल, बिल्कुल। थ्री और फोर क्लास में बच्चों को रटवाया जाती है ये बात। अगर आपने स्कूल के अंदर मैट्रिक किया है तो आपको भी शायद याद होगा, वर्ड और सेलेबल बच्चों को पढ़ाए जाते हैं स्कूल में कि भाई एक होता है अल्फाज और एक होता है सेलेबल, उन्हीं के टुकड़े। जैसे भाई इंटेलिजेंट
सर जिस तरह नॉर्मल है उसके दो
दो टुकड़े, नॉर्मल। इंटेलिजेंट कितने टुकड़े हैं भाई? चार। इंटेलिजेंट चार टुकड़े, चार सेलेबल हैं। तो englishgrammar क्या कहती है? कहती है कि अगर एडजेक्टिव के एक से ज्यादा सेलेबल हैं, एक से ज्यादा टुकड़े हैं, तो मोर और मोस्ट लगेगा। जैसे भाई देखिए बिग कितने टुकड़े हैं? एक ही, एक ही अल्फाज और सेलेबल कितने हैं? एक सेलेबल है बिग। तो ये बिग, बिगर, बिगेस्ट। टॉल एक वर्ड है, कितने सेलेबल हैं भाई? एक ही सेलेबल है, एक ही सेलेबल है, एक ही टुकड़ा है, टॉल। अब मैं बात करता हूं हैंडसम, हैंडसम कितने? एक वर्ड है हैंडसम, कितने टुकड़े हैं? दो। हैंड सम, दो सेलेबल हैं। तो हैंडसम के साथ क्या लगाऊँगा? क्या लगाऊंगा मैं? Asar is handsome, Asar is handsomer than Asar is the handsomest. नहीं, Asar is handsome, Asar is more handsome, Asar is most handsome. Weak, <laughs> just example, just a sentence. I know, I hope I have increased your blood. Now you have increased your blood. Okay, small, small एक वर्ड है, कितने सेलेबल हैं? एक ही सेलेबल है भाई। तो हम समझ गए कि जब ये स्मॉल को अगर कंपेयर करेंगे तो स्मॉलर स्मॉलेस्ट। अब ब्यूटीफुल कितने थे? तीन थे, तो ऑफ कोर्स तीन है तो हमें मोर और मोस्ट लगाना होगा, मोर और मोस्ट लगाना होगा। So this is what we call adjective. ये हमारा कहलाता है एडजेक्टिव। सही कहा नहीं कहा मैंने शुरू में कि एडजेक्टिव क्या है? नाउन प्रोनाउन का चमचा। ये बात सही थी नहीं थी? बिल्कुल सही बात है भाई। एडजेक्टिव क्या करता है? नाउन प्रोनाउन को एक्सप्लेन करता है। तो बात ये समझ आई कि ये तीनों लेक्चर एक दूसरे से इंटरलिंक हैं, नाउन प्रोनाउन एडजेक्टिव। अगर तीनों को एक साथ समझा जाए, जहन में बिठाया जाए ना, तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। अब मुझे उम्मीद है कि आप तीन अल्फाज, कोई, कोई भी आपको कोई जुमला देगा, कोई, कोई जो है ना कॉम्प्रिहेंशन देगा, कोई पैराग्राफ देगा, उसमें से आप तीन अल्फाज आसानी से पहचान सकते हैं। नाउन किसी भी जगह, चीज, शख्स, जानवर का नाम, नाउन की जगह जो इस्तेमाल हो रहा हो प्रोनाउन, और नाउन प्रोनाउन की जो खासियत बता रहा होगा वो क्या होगा? एडजेक्टिव। नाउन प्रोनाउन की खासियत
सर एक मिक्स करके ज़रा क्वेश्चन पूछ।
बिल्कुल अभी पूछ लेते हैं, आप प्रैक्टिस करते हैं इसकी, लाइफ टाइम ये याद रहेगा आपको, उम्मीद है। थोड़ी सी प्रैक्टिस करते हैं और।